Hello guys, welcome back to the YouTube channel Android NC पिछले वीडियो मैंने आप लोग को बताया था OPPO Reno 4 के बारें दोस्तों जहां पर आप लोगोंने काफी अच्छा रिस्पॉंस दिया था उसका जो लिंक है मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा OPPO Reno 4 और OPPO Reno 4 Pro का जो है जो प्राइस वह कंफर्म नहीं हुआ है दोस्तों बट जो लॉंच डेट है वह काफी नजदीक आ चुका है तो अब धीर दरे प्राइस जो है वह भी कंफर्म हो जाएगा जब कंफर्म होगा तो मैं आप लोक्षा जो शेयर करूँगा तो सबसे पहले बात करते हैं OPPO Reno 4 और OPPO Reno 4 के डिजाइन के बाएं दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन में आपको रेर साइट से जो है ग्लास बॉर्ट डिजाइन देखनी को मिलेगा विद ग्लॉसिग रेडेंट फिनिस के साल दोनोही स्मार्टफोन में आपको वर्ट रर केमे का सेट अप मिलेगा तीन बड़ा क्यामरा जो है वह वर्टिक्ली प्लेच्ट है और उसके जस्ट राइट साइड से आपको एक छोटा क्यामरा देखनी को मिल जाएगा अब बात करते हैं दोनों ही smart phone के front design के बाद दोस्तों तो front के design में दोनों ही smart phone में थोड़ध और changes देखने को मिल जाता है जैसे कि OPPOR ANO 4 Pro में आपको single punch all loss देखने को मिल जाता है और OPPOR ANO 4 में आपको dual punch all loss design देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बार में, तो OPPO Reno 4 में आपको 6.43 इंच का Full HD Plus Super AMOLED वाला डिस्प्ले देखनी को मिलेगा, और साथी यहाँ पे आपको फोन के टॉप लेफ्ट साइड कोर्नर में आपको Dual Punch and Nose दिया गया है, साथी इस स्मार्टफोन म मिल जाएगा, और जो fingerprint sensor है वो आपको इंच डिस्प्ले में ही दिया गया, अब बात करते हैं OPPO Reno 4 Pro के डिस्प्ले के बार में, तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.45 पेंच का Full HD Plus Super AMOLED वाला डिस्प्ले दिया गया है, और फोन के टॉप लेफ साइड कर्णर में आपको setup देखने को मिलेगा, और यहाँ पे जो main camera वो आपको 48MP का होगा, साथ ही आपको 8MP का Ultra Wide Angle Lens, 2MP का Telephoto Lens, और जो 4th camera है दोस्तों वो आपको TOF camera है, जो कि आपको OnePlus के 8 Pro में भी देखने को मिल चुका है, अब बात करते हैं OPPO Reno 4 Pro के camera के बार में दोस्तों, इस smartphone में भी आपक से Quadrar camera का ही setup मिलेगा, जो main camera होगा वो आपको 48MP का होगा, साथ ही यहाँ पे आपको 13MP का Telephoto Lens, 2MP का Ultra Wide Angle Lens, और जो 4th camera है वो आपको TOF camera देखने को मिलेगा, अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के hardware के बार में, तो दोनों स्मार्टफोन में आपको similar hardware देखने को मिल ज और साथ ही दोनों स्मार्टफोन में आपको Android 10GW देखने को मिलेगा, विद ColorOS 7 के साथ, RAM और रोम वेंड की बात के दोस्तों तो ओपर रेनो 4 में आपको 6GB RAM और 8GB RAM वड़न देखने को मिलेगा, अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के बैटरी के बार में, तो ओपर रे बैटरी वेकप देखने को मिलने वाला है, दोनों स्मार्टफोन में आपको 4000MH का बैटरी देखने को मिलेगा, और साथ ही यहाँ पर आपको 65W का जोए Fast Charging का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, ओपर ने यह क्लेम किया दोस्तों कि 65W के चार्जर से ओपर रेनो 4 को वाइड एंड प्योर ब्लैक अलर वडियंट, अब बात करतें ओपर ने ओफोर से लाउंच डेट के बाद दोस्तों, तो ओपर ने ओफोर ने ओफोर और फोर प्रो का लाउंच डेट कंफर्म हो चुका है दोस्तों, दोनों स्मार्टफोन जो वो पांच जून को फानली कर लिजेगा, अगर आपका कोई भी सवाल यह सुझा हो, तो प्लीज आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं, फिर मैं मिलता है एक न्यू और एक एक्साइटिंग उडिक साथ, तब तक के लिए जाहेंद, वांदे मातरम, थैंक यो फो वाचिंग दिस वीडियो